हमारे आत्मिश्वासी मुखर नए भारत के कहानिकार हमारे डिजिटल कॉंटेंट क्रिएटर्स की प्रतिभा को सम्मान देने के लिए नैशनल ग्रेंटल क्रिटर्स आवर्ड का मń्जपदान करने के लिए इस विजन को सामने लाने के लिए मानने प्रतान मंतरी जी का बहुत बहुत आभार और आप सब digital content क्रेटर्स की ओर से मानने प्रतान मंतरी जी का स्वागत करने के लिए मैं फेमस podcaster राजशमानी को मंचपरामंतृत करती हूँ I'm honored to introduce the next person on the stage who needs no introduction but before I do that I want you to thank your stars शुक्र मनाओ guys कि ये content creator नहीं है क्योंकि अगर ये होते तो हम सब की दुकाने बंद हो जाती because जब ये real बनाते हैं तो viral हो जाती है जब ये tweet करते हैं तो वो trend बन जाता है जब ये radio show पे जाते हैं तो world का number one radio show बन जाता है जब ये कोई slogan देते हैं तो वो hashtag बन जाता है He does not write the trend He is the trend Ladies and gentlemen join your hands together for the influencer of the influencers the OG, the goat who is making the Indian dream possible for millions of Indians the creator of New Bharat Honorable PM Narendra Modi team थैंक यू राजश्यमानी कारिक्रम को आगे बढ़ाते हुए अब मैं इन पुरसकारों के लिए चार सदस्य जूरी में से दो मालनिय सदस्य हमारे बीच पस्तित हैं मैं मंच पर रुपाली गांगुली जी और प्रिसुन जोशी जी को आमन्तृत करते हूं जो जूरी मेंबल्स हैं और अब अत्यादर्निय प्रधान मंत्री जी के करकमलो द्वारा पुरसकार वितर्ण का शुबारम किया जाएगा मानने प्रधान मंत्री जी तथा मानने मंत्री महोदे आप से रोध करते हूं कृपया पुरसकार भी तर्ण काशिवारम करने के लिए मंजपर आगे आएं. The first category, the award for the new India champion, the award goes to Abhi and New. We are pioneers in shaping the perspective of new India. To their insightful content and wide range of topics, they have raised awareness for new India. अब्धारत की जो इमजब बन रही है, जो चबी बन रही है, वो बहुत सरी negative बन रही है. लेकिन भारत में ऐसी बहुत सारी बाते हैं, बहुत सारी positive बाते हैं, जो पूरी दुनिया तक पहुचना आवश्यक है. ताकि हमारी जो नई पीडी है, वो हमारे नए भारत से रूबरू हो पाए. तो इसलिए हमने सोचा कि क्यों ना हमें जो दिखता है, वो पूरी दुनिया के सामने लाए. इसलिए भी और निव आप दोनों से में पूछना चाहूंगा, कि ये थोड़ा साहस का काम है, मैं भी पब्लिक मिटिंग में जाता हूं, और जब आर्थिक विशय और आंकड़े बोलता हूं, तो मैं देख रहा हूं कि लोकों को नीन नाना शुरू हो जाती है, कोई हलकी भ आपको नहीं लगा का विशय इतना ड्रा है, कैसे लोग इंटरेश लेंगे? नहीं, जैसे आप एनर्जी के साथ बात करते हैं, वैसे अगर हम भी एनर्जी के साथ, आपकी एक पॉर्सेंट एनर्जी से अगर हम बात कर पाएं, तो फिर हम उस मेसेज को आपने फिर चालेंजिक चुना है, लेकिन बेश के लिए बहुत जरूरी है, मेरे तरफ से बहुत बढ़ाई है And the Best Storyteller Award, the award goes to Keetika Govindasamy, known as Keep The History, she educates about the real history with unique perspective, gaining popularity for her engaging approach to Indian history Oh, oh, Baba, आप पैर ने कुछ देखे, वैसे पॉलिटिक्स में, बतानी जेश में परंपड़ा बन गई ही लोग पैर शुते हैं कलाज जगत में पैर चुना, उसका भाव अलग है तरही मैं बहुत बिस्टब हो जाता हूँ और उसमें भी यह कोई बेटी मैं सुनना चाहूंगा आपके विशे में कुछ अंजाओगी मुझे हिंदी समझ का सकती हूँ बट बोलने के लिए तोड़ा मुष्पिल है आपको जो मर्जी पड़े बोलो यह जेश बहुत बढ़ा है किस्ट यह किसी कोरे वे तो आप तो सुनने वाला मिली जाएगा आपको और अपुछ जाएगा नापको जाएगा। क्या आ रहा है जब आप क्योंकि इतिहास से कुछ गटना है उठाती है और बड़ा अब तो जहां से काम कर रहे हैं थोड़ा तकलीफ होड़ा हिलाका है तो क्या फिल करते हैं आप I would say it's like it's little complicated since you know history and politics are like interconnected so it's like I get a lot of toll also but that's fine it's it's just share with the facts and all teenager to do group I'm just such a yada up not so I have a data but I love a book only for something that I can't I can't I can't come to concede to your job in English they like actually in my audience I have a lot of teenagers and they really watch things in September was a red pillardy teenagers here so they really like things about the stories which talks the greatness of India so that kind of story they really like a lot I'm going to talk about yeah people really feel proud of it what's about career based thank you all the best so big applause for Ketika going the Swami and the next category is disruptor of the year award stop it mandando challenge they can neither banana valley award just giving her head and we Allahabad yeah we know him as beer by this he focuses on fitness spirituality and lifestyle through his the run and we show oh the heart because fitness coming to the end of the world yoga can neither your meditation can neither do you know what they love तो फिर कहेंगे तुम बीजेपी बाले हो गए हो मोधी जायद यूध की बाते कर रहे हैं तो पूरा यूध होई मेडिटेशन कर रहा है आप वस वही बात फिर से कह रहा हो मैं कभी आप मैं आपको पूरी तरह तो फॉलो कभी क्या नहीं है क्यों सर क्योंकि बहुत कठीन होता है जी मुझे खुद को पचास साल छोटा करना पुड़ेगा तब जा करके आपके साथ थोड़ा विवलेट बैठेगा मेरा विशे पूछा क्या नीन के समन्द में आपको कारकम करते हैं कभी-कभी एलिएंज येटीज के सपने आते हैं नहीं मैं इसलिए कह रहा हूं कि सच्विच में नींद की बहुत उपक्षा हो रही है जबकि पूरी दीन्चरिया में पहला टाइम टेबल नींद तय करनी चाहिए मैं बहुत उल्टा बता रहा हूं आज क्योंकि मैं उसका भुक्त भोगी हूं मैं नीन के समद में बहुत ही इंडिसिप्लीन हूं मैं बहुत कम सोता हूं और मेरे सब लोग मुझे डारते रहते और कई सालों से मेरी बीमारी आ गई है मैं बहुत कम सोता हूं लेकिन मैं चाहता हूं लोग पूरी निद्रा करनी चाहिए योग निद्रा अलग है जी वहां मट ले जाएए देखे योग निद्रा वो विशह है जो दॉर्मली नीन से कच्छनाई आया है नहीं हो पाती तो नीन योग निद्रा कर लिया तो उनका 3-4 गंदा और निकल जाता है आपके साथ पॉड़कास करने का मूड हो रहा है अरे वाँ आपके साथ पॉड़कास करने वाले ग्रींग चेंपियन अवार्ड जिसके विनर है पंक्ति पांडे अधने स्रॉट साइंटें पंक्ति एंपलिफाइब पांडे यह पांडे यह पॉड़कास की पैजान है कि आप लोगों को अम्दाबादियों की पैजान है कि आप लोगों को हम अम्दाबाद यह लोगों के लिए और पता रहा हूं उनके लिए कहा जाता है कि यानि कोई बुरा मत मानें को आजक्कर आज है कुछ भी बात बड़ा वीबात का विशे बन जाती है कि लेकिने बच्पन में जो सुनते देवां पे बता रहा हूं मैं मैं मानता नहीं मों एक बार रेल्वेर प्रेट्वाम पर ट्रेन आई तो उसके जो प्रेसेंजर था वो उपर के बर्ग पर था तो उसने बाहर खिड़की पर पूछा कि भी कॉंसा स्टेशन आया है तो बाहर वाले ने कहा चाराना दोगे तो पताऊंगा तो उसने का मत बताऊं कि यह हमदाबादी हो गए तो बताईए के बारे में बताती हूं हम बदलाओ बहुत चाते हैं दूसरी चीजों में पर हम बदलाओ कभी अपने आप में नहीं लाना चाते हैं वो सबसे डिफिकल्ट चीज होती है तो मैं अभी यहाँ पे जो सब लोग उपक्षिक्ष है यहाँ पे उनसे कहूंगी एक चीज हम अगर हमारे वहाँ पे करें हम अपने वेस्ट को टरे में हम दूसरों का कचरा देखते हैं पर हम क्या खुद निकालते हैं, वो हम कभी नहीं देखते हैं। कर रिक्वेस्ट अल उफ यू तो वेस्ट और इट यॉर डस्ट बिन। कि क्या हम हमारी लाइफ को जीरो वेस्ट बना सकते हैं। पूरे तरीके से नहीं, पर क्या हम कोशिश कर सकते हैं। Thank you so much. अपने एक यूएन सेकरेटरी जनरल के साथ दुनिया के सामने एक मिशन लॉंच किया है। क्लाइमेट, एनवार्मेंट, सर्कुलर एकानमी यह सारी बातों से हम परिचीत है। और लोग दुनिया कहते हैं तुम यह मत करो, तुम भो मत करो सारा। मैं क्या करूँगा कोई कहता ही नहीं है। और इसलिए मैंने एक हाँ है, मिशन लाइफ। और मिशन लाइफ के पीशे मेरा इंटरेस ही है, कि आपकी लाइफस्टाइल ही एनवार्मेंट फ्रेंड़ी होनी चाहिए। हम क्या करते हैं? एसी कार में बैठ करके जीम जाएंगे। जीम में बिजली जला करके पसीना निकालेंगे। फिर एसी कार में बैठ करके घर वापिस आएंगे। और फिर फाइफ स्टार होटल में जाकर के एनवार्मेंट पर वाशन देंगे। ये ग्लोबल वार्मिंग की समच्या का समाधान का सबसे बड़ा उपाय हमारी लाइफ्ट्राइल है। बहुत अच्छा काम करें। और एम्दाबादी है तो बेस का बेस कैसे बनाना इसमें एक्सपरटाइज होती है। ये एम्दाबादी लोग एक भी चीज फालतु छोड़ते ही नहीं है। धनिवाजी। माइक देजी ये कोज़ों वो काम आएगा। बहुत बदाई आपको। चलिए आपने लोगों को अध्यात्मिक दुनिया के तरफ बड़ी आधुनक तरीके से रूची भालाई है बहुत बहुत धन्यवाद बताईए कुछ जी मैं कथाकार हूँ, श्रीमत भागवतम करती हूँ और गीता जी के उपर बाते करती हूँ क्योंकि मेरा बच्पन इनी चीजों से गुजरा है और जो बदलाव मुझ में आया है चाहे शांती, सुकून, खुशी, हर चीज को लेकर और सबसे बड़ी बात क्योंकि हमारी सोच है कि भगवान से जुड़ना तो बढ़ाबे का काम है और मुझे लगता है सबसे गलत सोच है क्योंकि सबसे जादा अध्यात्म की जरूरत युवाओं को है और अगर मैं मठिरिलिस्टिक लाइफ के साथ-साथ अध्यात्मिक जीवन जी सकती हूँ तो मुझे लगता है हर युवा जी सकता है लोगों को डर लगता है कि अध्यात में बड़ने जोला लेके चले जाना, आप उसको रास्ता बताई नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ा अध्यात में ज्यान है श्रीमत भगवत गीता, और वो एक ऐसे व्यक्ति को सुनाई जारी है अर्जुन, जो आगे जाके राजा बनने वा अध्यात में जारी है, क्योंकि सबस्क्राइब कर सकते हैं, इसी पर काम करते रहे हैं, लक्षी दबास बदाई हो, आपका लक्षी सभल हो बहुत बहुत शुक्रिया इस मंचे बुलाने के लिए परदंत सब मैं बिडाल डबास, हम जैविक किसान हैं, देश की जरूद जरूर थी 1970s में कि एक Green Revolution आया गया लेकिन उसके बाद देश बढ़ा, और आज देश के जरूद जैविक खेती की है जिसमें कोई रसायन, कोई pesticide हमारे खाने में जो जहर हम डालते हैं, वो ना डाला जाए इसी संदर्ब में हमने 30,000 से ज़्यादा किसानों को अपने खेत में बुला के, हम जटखोड़ खेत से बिलॉंग करते हैं, जो दिली सोनिपत बॉर्डर पे हैं बुला के, कैसे जवे खेती की जाती है, किस तरह कीटों से बचाया जाता है, वो संदर्ब में उनको सिकाया है अगर हम सर्सो का तेल निकालते हैं, तो एक्सपैलर यूनिट नहीं, जो प्राचीन समय में कच्ची घानी का तेल हुआ करता था अगर हम गाएं पाल रहे हैं, जर्ची एचेफ नहीं, जो हमारी देशी गाएं है, गिर है, सहवाल है, थार पारकर है, राठी है क्यों उसकोई वी हमें ज़्यादा सेवा करना ची और उसके दूद में और उसका जो घी बनता है क्या उसमें ज़्यादा प्रोटिं कंटेंट होता और हमारे शरीर के लिए क्यों वो ज़्यादा ज़रोरी है इसी धर्दर में हमारा उद Memphis यह पूद्धे रहता है और एसे नवजवान जिबकि दुनिया कुछ अलग सोचती है यह अलग सोच रहा है लोग लक्ष की मजाग उड़ात होंगे क्या यार तुम यह गायक वाइप में पुझे पड़े हुए हो उसके बाद भी वो उसको समर्पीट है आप कभी गुजरात के गवनर आचैर यह देविर से आग्रह करूंगा एक बर उनके साथ बैठिये हैं वह एक मिशन मोड में यह नेचरल फार्मिंग को काम करते हैं कुरुक्षेत्र में उनका एक साम भी है और गुजरात में करीब उन्होंने तीन लाग किसानों को नेचरल फार्मिंग के तरब ले गए है और जो उसके और गिनिक फार्मिंग और नेचरल फार्मिंग दोनों अलग है कुछ लोग कहते हैं कि और गिनिक फार्मिंग में शुरू में इंकम का बहुत लॉस होता है उसके कान कोई किसान हिम्मत ने करता है नेचरल फार्मिंग में लॉस नहीं होता है और देरे देरे प्रोडुक्ट करूंगा आप आठाय ये देवरज्टिय से जुरू मिलिये यूटुब पर उनके बहुत सारे लेक्टर्स है आप उसको देखिए बहुत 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 शुक्पाम नाज़ आपके अरिशनल सॉंग्स होते हैं और आप परंपरिक लोग गीत के माध्यम से विभेन भाषाओं में भार्तिय भाषाओं में गाती हैं और माइदेश की सम्रध संस्कृती को सामने प्रस्तुत करती हैं मैधिले ठाकुर मैधिनी नमस्ते कि अद्ध कुछ सुनाई दो और ओके प्या है कि लोग मेरा सुन सुनके ठक जाते हैं बिल्कुल सर अच्छ थाटेना ना ने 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 विल्कुल मैं आपको सुनाती हूं और सबसे पहले सब ही लोगों को महाशिवरातरी के डेर सारी शुवकामना है तो शीव जी क दिमिक दिमिक डमरू कर बाजे प्रेम मगन नाचे भोला भोला सिंघी नाद बजावत गावत लटक रही बगली जोला भोला डिमिक डिमिक डमरू कर बाजे प्रेम मगन नाचे भोला बहुत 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 बशाई मैं तरी आपको आपने देखा हो कि मैंने मन की बात में एक बार एक जर्मन बच्ची का उले किया जन्मर से उसको आखे नहीं है हिंदुस्तान देखा नहीं है और मैं हरान हूं कि भारत के दक्षिन भारत की भारत की भाषाओं के गीत इतना तेजी से ग्राप्स करती है और भी पिछली दिनों यहां आई थी तो मैरा मिलना हुआ तो से तमिल में मुझे शिवहन सुना है और संगीत की क्या थाकत होती है कोई भाषा उसको बारूं नहीं है जर्मोनी के सिवा है लेकिन अधूत प्रभाव परदा करती है आपको भी वो परमात्मा ने कृपा दी है आपने साधना भी की है मेरी तरब से बहुत बहुत बहु अज अधूत बहुत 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 And now, the best international creator, this award में?] तीन लोगों की नाम है Kiri Paul from Tanzania and Cassandra Mays Pittman, the German singer and we have one more award winner in this best international creator category, and he is Drew Hicks तो आप हिंदी भी बोलते हैं, भीहारी भी बोलते हैं यहां लोग आपकी भीहारी सुनना चाहेंगे मैं इतना नर्विस फिल कर रहे हूं कि लगता है भोजपुरी, हिंदी, इंग्लिश सब बोल गया है बट कोस्स करोंगा जो भी बोल सकते हैं, बोल लीजिए नहीं, मैं बहुत खुश हूँ दन्यवाद ओरड के लिए और मैं बस लोगों को खुश करना चाहता हूं और बारत का नाम रोशन करना चाहता हूं अगर इसमें मैं सुक्सेस्वल हूँ, तो मैं खुश हूँ यह टालेंट कैसे आपको, कैसे इस तरह रूची बनी और कैसे आपको जिंगी आतरा शुरू हूँ मेरा पापा अक्शली बच्पन के बाद में वापस यूएस किया बट यूएस में मन नहीं लगा, मेरे को लगा मुझको जल्दी गार वापस आना है तो मैं आगिया चलिए आपको बहुत बहुत शुक्ता हम ना आपका एक बाग के भी इस देश के नौजवानों के लिए बहुत इस्पायर करेगा और हमारे देश के टुरिजम पोटेंशल को सामने लाने वाले बेस्ट ट्रावल क्रिएटर और के विनर है कामिया जानी हमारे देश के कई ऐसे पहलों को सामने रखा है जो अभी तक अनेक्स्प्लोड रहे है So the beauty of India has been showcased by her in her videos That's कामिया जानी बहुत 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 आई Thank you so much, thank you Thank you कामिया जी बताईए मुझे घुमने का बहुत शौक है और मुझे लगता है कि जब हम ओफिस से ठके आ रहे आते या वीक भर पुरा काम करते है वीकेंट में हमें एंजॉय करना चाहिए जो इतनी beautiful natural beauty हिंदुस्तान में है वो एंजॉय करनी चाहिए और मुझे रहता है भारत सबसे ज़्यादा खुबसूरत देश है और यही objective है कि global map पर भारत number one पर हो और फिलाल confused हो लक्षवदीब जाओं या द्वारका द्वारका आपको काफी नीचे जाना पड़ेगा लेकिन वो मेरा अनुभव बहुत ही अद्भूत था खैर उसकी बात कभी फिर करूँ है लेकिन मैं नहीं मानता अब सब टूरिस्टों के लिए कितना सुविजाजनक होगा लेकिन अब जैसे मैं आदी कैलास गया था आदी कैलास हमारा काफी उच्छे टॉप पर है और दूसरी दरब मैं हाँ द्वारिका मैं काफी मीटर नीचे चला गया पुरानी द्वारिका देखेने के लिए आप ये जब भारत के दरोहर का परिचे करवाती हो तो मैं एक विशे दो भिशे लेके इन देनों चल दहा हूँ उसमें आप जो क्रियेटर्स होते हैं मदद कर सकते हैं एक हमारे लोग क्या करता हैं जैसे कहीं चले गए सोमनाथ तो बस मैं ट्रेन में अपनी कार से उतरेंगे ये भागेंगे और जैसे भगवान अभी कहीं जा रहे हैं तो पकड़ो उनके दिमाग में यही रहता है तो दोड़ो पकड़ो और फिर एक बार देख लिए आप इदर दर छुट्टी मैं कहता हूँ आप ऐसा क्यों करते हो जहां जाते हो कम सक्वाइक रात रूप जिए टोटल जो आपका बजेट है तू ट्रावेल का टोटल बजेट है कम से कम फाइव परसंट टैन परसंट लोकल कुछन कुछ चीछ खरी दिये लोकल प्रोड़क्ट है अब फिर आप कहेंगे नहीं हमने पानी पूरी फेरिज़ी थी ऐसा नहीं खाना वाणा तो कंपल्सर यह खाएंगे लेकिन कोई वहां की प्रोड़क्ट क्योंकि हमारे देश की जो यह भी एक सामर्थ है और वहां की इकॉनमी को बहुत बड़ा बल मिलता है अब जैसे माली जब बद्रीनाथ जए और वहीं से थोड़ा एक पांट किलोवेटर दूर मना गाउं गए और मना गाउं से हैंडी क्राप खरिदा तो हिंदुस्तान का वो पहला गाउं उसके बाद चाइना आजाता है वो पहला गाउं वहां के कुछ चीजे खरिद करके अपने गाउं ले तो हमने अपने विडियो में और आपका बहुत बढ़ा थैंक यू क्यूंख यू आप सारी ही मंदिरो को बहुती नया रूप मिल चुका है तो थैंक यू पटाथ एंग्यू आपका पहला टेग चानल है जो एक करोड सब्स्क्राइबर्स के मार्क को क्रॉस कर गया और यू इवन कवर्ड यू पी आई इन पारिस दाट गॉरफ चौधरी चलिए भी आज की दुनिया का इंसान है कुछ बताएगा हमें चलिए शुरू करते हैं मैंने दो हजार पंदरा अक्टूबर में अपना चैनल शुरू किया था और उसका एक बहुत बड़ा कारण है डिजिटल इंडिया जो जुलाई के महीने में शुरू हुआ था उससे एक साल पहले जब आपने मेक इंडिया प्रोग्राम स्टार्ट किया तो हमने देखा कि कैसे टेक्लोजी के फील में स्पेशली इंडिया जो हमेशा से हम जानते हैं कि हम सभी का जो टालेंट है वो तो बहुत अच्छा है ही लेकिन जैसे मनें देखा कि हमारे देश में जब manufacturing स्टार्ट हुई जो बाहर की कंपनिया भी इंडिया में आ रही है तो उससे मुझे लगा कि क्योंना मैं अगर अपना थोड़ा knowledge शेयर कर पाहूं तो बस बोई स्टार्ट किया है अपने द्यान में आया होगा एक विशे को ल तो गरों बराबर अच्छे तरह जानते हैं कि उसी फिल्ड में काम करते हैं लेकिन मेरा एक आगरह रहता है कि उजवल भविश्च के लिए हमें टेक्नोलोजी को डेमोक्रिटाइज करना चाहिए हमारा यूपी आई कि इसका बहुत बड़ा सिंबॉल है यह कुछ लोगों क बपोती नहीं है यह सब के मालिक है और दुनिया तब ही आगे बढ़ेगी कोई उसका एक बड़ा कंपनी का मालिक बन गए और दुनिया बाट रहा ऐसा नहीं हम उसको डेमोक्राइज करते हैं और मैं मानता हूँ जीतना यह पहलू आपके माध्यम से पहुंचेगा कि टेक् सब्सक्राइज करते हैं तो बहुत खुशी हुई और मुझे लगता है कि इंडिया के पास में वह सारे सुलूशन्स हैं जो पूरी दुनिया के देश जो है अपनी जगहों पर इंप्लिमेंट कर सकते हैं तो जरूर सब कोशिस चलेएगी बाद बादाई और मारे ने प्रधान मेंटरी जी के स्वच्च भारत अभियान से प्रेड़ना लेकर जिन लोगों ने डिजिटल कॉंटेंट क्रेट किया उनमें से चुने गए स्वच्चता अंबैसेजर हैं मलहार कलामबे मलहार यह जो लोग क्रिएटर से उसमें कुछ लोग वो भी है जो क्या खाना चाहिए वो भी कहते हैं इस पुरसकार के शुक्रिया मैं बेसिकली एन्वारमेंटलिस टू हम पिछले साड़े छे साल से मुंबै में स्वच्चता मुहीम चला रहे हैं आपी से प्रेड़ना लेकर पिछले साड़े सालों में ने पांचों से जादा क्लीन अप ड्राइब्स और्गनाइज की है इतने सालों में ने एक चीज़ देखी है कि लोगों को कच्चरा उठाने में शरम आती है लजजा लगती है कहीं लोगोंने मुझे कच्रे वला तक कहा है तो यगर देश साफ करना है तो हाथ तो गंदे करने पड़ेंगे बहुत बहुत तुकामना है और आपने युवक को बड़ी प्रेहना दिये अच्छे-च्छे शेलिब्रेटि जो उनके साथ जुड़ती है तापी मेहनत करते हैं और नियमीत रुप से करते हैं ऐसानीक टोकनिज्म करते हैं और उन्होंने एक वातलन बनाया है मैं आपको बहु भी आपके साथ लीनब कर पहों थैंक यू जुरू जुरू मोगा मिलेगा और हमारे देश की सम्रद्द फैशन परमपराओं को आगे बढ़ाने के लिए अपरिश नेक्स कैटेगरी है अपरिश फैशन आइकन आवार्ड और इस आवार्ड की विनर है जहनवे सेंग आप पूरी तरह भारत के पारंपरिक फैशन को आगे बढ़ा रही हैं जिनमें भारत की साधियां भी मौझू है स्पिच्वालिटी भगवत गीता हरीटिज फैशन पर आप काम करती रही हैं और दुनिया में भारत की चीज क्योंकि टेक्स्टाइल मार्केट फैशन के साथ ही जा सकता है वो अकेला नहीं जाता है आजकल क्योंकि रेडिमेट ब्रांड का जमाना है और आप बड़ी मदद कर रही है कुछ सुनाईए लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद मेरा नाम जानती है और सबसे पहले बहुत धन्यवाद इस पुरुसकार के लिए और मैं चाह रही हूँ कि इस नए भारत में जो हमारी प्राचीन परंपरा है उसे अपनी संस्कृती, शास्त्र, संस्कार और साणियों के माध्यम से आगे लेके ज अब दुनिया में रेडिमेड का जमाना है और मैं मानता हूं का हमने इस प्रकर किसी को अगर गाइड कर सकते हैं आप जैसे लोग गाइड कर सकते हैं अब साफा कोई मानता नहीं रेडिमेड आता है पहन लेता है फोटो फोटो निकल जाती है धोती मानता नहीं कोई रेडि है उसमें भी साड़ी कठीन काम है पहना अगर उस आ रहा है थ्रवर तेकि मैं समय का वो जितना ज्यादा प्रमोट होगा दुनिया में बहुत बड़ा मार्केट बनने वाला है तो उस दिशा में कैसे आप लोकों को इंस्पार कर सकती है मुझे लगता है कि हमारे देश में बहुत अलग अलग प्रकार के टेक्स्टाइल्स है और उसको अपने वीडियो से मैं प्रमोट करती हूँ उसका पहनावा कैसा है उसकी बुनाई कैसे की जाती है टेक्स्टाइल कैसा है तो उसको आगे ले जाने का प्रयास है वीडियो के मा उसकी परमपरा, संस्कार, संस्कृति हर एक चीज बहुत सुंदर है तो मेरा यही प्रयास है कि मैं उसको आगे लेके जाओं देखे भारत फैसन के दुनिया में लीडर रहा है बहुत लोग हैरान हो जाएंगे अगर आज लोगों के लगता है मिनी स्कर्ट यह आधुनिकता के निशानी है या पर्ष ऐसे लटकाती बेहने आप अगर कोनार्ग जाएंगे सेंकडो साल पुराने मंदीर का जो मुर्तियां बनी है उसमें आपको एक मुर्ति वो भी दिखेगी जिसमें मिनी स्कर्ट पहना है बेटी ने और हाथ में पर्स हैं ऐसे लटक रही है यानि सेंकडो साल पहले फैशन का वो नौलेज यहाँ पर पत्थर तरासने वाले को भी यानि भारत की इन विवित्ताओं को हम दुनिया में ले जा सकते हैं बहुत बदाए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और बेस्ट क्रियेटिव क्रियेटर फीमेल की शेरी में पुरसकार प्राप कर रही है श्रथा जिने मशूर ये मशूर है अयो श्रथा के नाम से आप अ अलग अलग आशाओ में कौमी जी प्रस्तुत करती है हाज दिकलाकार आप लाइज श्रथा यो अधास मेरा दूबारा मिलने का मुका मिला है बहुत बहुत बढ़ाई बहुत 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 देश में अक कोशिश यह रहती है कि इसमें अगर एक humorous point of view या हास्य रस मिलाए जाए तो एक positivity फैलाई जा सकी जो भी परिस्थिती हो I think हमारे देश के लोग इतने प्यारे हैं कि परिस्थिती कितनी भी गंभीर हो हम हर चीज मुस्कुराने की वज़ा ढूंड लेते हैं और मैं अपने content से यह बज़ा दर्शानिकी कोशिश करते हूं बहुत बहुत थन्यवाद बहुत थन्यवाद बहुत द्हकर जबाज़ार से सब्ची कितनी भडिया क्यो नहीं लाए उस में जगता तड़का नहीं लगता है नहीं टेंस नहीं आता है तो यह हास्च्छा की चीज़े जो है वो आज आपकी spontanity ने सबको फ्लोर कर दिया है Thank you Thank you so much Thank you And now let's recognize the best creative creator में RJ Rahnak जो अपने प्रांक के लिए जाने जाते हैं अपने हीमर अपनी आवाज के लिए जाने जाते हैं और अलग अलग टॉपिक्स पर पहत्री इंडिजिल कॉंकेंट तैयार करने वाले RJ Rahnak जो RJ कैसे हो भाईया रोनक नहीं RJ नाम पॉपलर कर दिया Sir मुझे लगता है कि आपने भी रेडियो को पॉपलर कर दिया तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और अक्सर जब मैं रेडियो में प्रोग्राम करता हूँ और लोगों से रेडियो के बारे में बात करता हूँ और मुझे अच्छे से आदे जब मन की बात प्रोग्राम शुरू होने वाला था तब हमने यही कहा था कि हमारी इंडस्ट्री में और एक विक्ति आर है हमने इतने सालों से काम किया लेकिन शायद वो फर्स डे से ही सारे रेकॉर्ड तोड़ देंगे तो इसके लिए बहुत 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 धन्यवाद बहुत बहुत बदाई अपको थैंक यू मोदीजी और स युद लूग तो अपने गीत कुदी रसाकॉर्ड करते होंगे फिर खुथ सुनते होंगे और घर माँ भुसता करते हो तो सुनाते होंगे बिल्खुल, सो सब की तरफ से मैं, मैंने सोचा था पहले कि कभी मैं अच्छाइब प्राम निस्तर से मिलूँ गा तो मैं उनसे बगवा के स्टाइल में वही काऊंगा जो मैंने बहुत सारे हजारों लोगो को का है, से नमस्ति सेट मैं बगवा को लिया हूं बहुत से नमस्ति से बहुत से मैं बहुत से नमस्ति आप से नमस्ति से नमस्ति से अच्छाइब अगवा था नुटिय। जी बहुत बढ़ाई आपको जो मलहार है ना उनको खाना बनाना सिखाई या उसको कुछ सिखाई या सर धन्यवाद इस पुरुषकार के लिए और मैं खाना बनाना सिखाती हूँ लोगों को और मैं चाहती हूँ कि घर के मतलब जो फैमली मेंबर है वो घर के हर मेंबर को खाना बनाना सिखाए क्योंकि कोविट के टाइम पे हमें पता चल गया कि खाना बनाना कितना जरूरी है सिखना तो पढ़ाई के साथ साथ इसको भी हम अपनी लाइफ स्किल में एड़ करे तो ज्यादा अच्छा होगा और अच्छा होगा अच्छा हुआ आप इस काम को किया और आपके काम लोग जाने के कि वरना हमारे गुजरात के लोगों के एक सभाव रहा है वो साटरेडे शाम को किसी के रेस्टरान धूनते रहते हैं फास्ट फूड और फिर वहां मैक्सिगान कहां मेलेगा आप इसलिए और अगर वो कुलू मना ली जाएंगे तो हैर गुजराते डिज का मेलेगा अगर लेकिन आपने देखा होगा हमने 2023 को इंटरनेशनल मिलेटियर के रूप में दुनिया में पॉपुलर किया हमारे यहां परंपरा को से मिलेट खाया जाता था लेकिन आज हमारे डाइनिंग टेबल पर से वो खो चुका था फिस्यारा है उसके लिए क्या कर सकते हैं और दूसरा खाने में बनाने के तरीके दिखने का तरीका लेकिन उसके साथ साथ अब न्यूट्रेशनल वैल्यूस की एवरनेश उसमें आप क्या कर रही हैं मैं कहना चाहूंगी कि जैसे बच्चे उनको फैंसी फूट पसंद होता है तो अगर हम उसमें ज्वार बाजरा रागी यह सफ लोर मिला के जैसे मैं सुब दूद की मलाई वस्ती है तो उसमें बनाना मैश करके डाल देती हूं थोड़ा रागी ज्वार फ्लोर काजू किश्मिश करस करके और इसकी छोटे-छोटे चैसे पैंकेक बना देती हूं तो बच्चों को पता नहीं चलता उनको लग रहा है कि बहुत मीठा है और अच्छा है तो बच्चों के स्वाथ के हिसाफ से हमें खाने में थोड़े चेंजिस करने पड़ेंगी और यह जो मिलेट है वो हम अपनी लाइफ में आजकर डाइट कि थी तो मेलेट हम सबको अपने फूड में इंक्लूड करना ची और यह आपके बात है कि बच्चों को उसमें रूची बननी चाहिए मैं आप है जिसके मैं बच्चा नहीं था तब कि मैं ताइवान गया था बहुत साल पहले तब तर्बन मुख्य मंत्री नहीं था और मेरा कोई दस दिन का वहां कार कम महां के सरकार ने मुझे बुलाया था हम मेरे हां से गया अटने के साथ नो फीश नो एक्स नो मीट सब नो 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 उनके लिए परिशाने ज़ाय क्या उसको तो पर उम्हेरे साथ जो उनके कोडिनेटर से उन्हें कहा कि साभ यहां एक बुद्धिस रेस्टरॉंट है जो वेजटेरियनिजम को प्रमू पर भी आपके लिए वेजटेंट मिलना मुश्किल हो जाएगा तो मनका चलिए आपकी बहुत बड़ा से धन्यवाद करता हूं आपने मेरी सेवा की अम मैं गया है सब मैंने देख उन्हों शोकेश किया हुआ था ओर देने के लिए मैं देखते ही चोंग यहां क्योंकि किसी को दिखता साथ चिकन जयसा कोई दिखता तफिष जयसा कोई मतन की सारी चीजे दिखती थी तो तुम यहां कहां लिया है मुझे तो फिर बुदिस जो लोग फेवन और सम्झाग साथ यहां के लोगों को वेजटेरियन की तरफ ले जाने के लिए हम वेजटेरिन चीजों का शेप असा बनाते हैं ताकि वो मैंटली पहले प्रिपेर हो और आप भी कभी ताइवान जाये तो आज भी वो रेस्टरॉंट है खर मैं तो उसको देख कर गे मरामराम करके वापिस आया अजय को इस वाट का मैं द्यान दखूंगी अपने लिए जो दिखने में पोशन के लिए जितना ज्यादा बल दे सके मैं समझता हूं ज्यादा अच्छा होगा बहुत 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 शुकाम नहीं अपना ज़ने वाइव वाँ तन होशकार ओओ और इस पुरसकार के विजेता है टेक प्लस गैजट्स के लिए जाने जाने वाले नमन देश मुक नमन टेक्नालोजी गैजट्स, फाइनांस, सोशल मीडिया, मार्केटिंग जैसे विश्यों को कवर करते हैं समाने भाषा में तक्नीकी विश्यों पर शिक्षित करते हैं आपको नमन, बताइए नमन, पहली बात तो प्रतामत्री जी थैंक्यू सो मच इस पुरसकार के लिए, मैं एक्चली टेक रिलेटेट या फिर जो भी अवेरनेस होती है उस रिलेटेट वीडियो बनाता हूं, लोगों को अवेर करता हूं, जिस तरीके से इंडिया में टेक् स्कैम्स भी बढ़ते जा रहे हैं, जहां पर कई सारे ऐसे भी लोग हैं, जो शाहिद अपना बैंक अकाउंट तक खाली करवा देते हैं, कुछ स्कैम्स के कारणा, तो उस ताइक कई वीडियो रहती हैं मेरी, प्लस इतनी सारी गवर्मेंट की स्कीम्स होती हैं, जो लोगों तक नहीं पहुच पाती है, तो उसकी अवेर्नेस वगेरे पर हम लोग जो है वीडियो बनाते हैं, यह बहुत अच्छी बात है, क्योंकि यह प्रकार से लोगों को जगाने का काम है, अधरवाई, लोग अच्छे से अच्छा मोबाइल खरीदे के तो शौकिन है, लेकिन इतना सिंपल मेरा कॉंटेंट हो, उतना लोगों को समझने में आसानी होती है, तो मेरा जो हमारा एक रीजन है, टेक में आने में या फिर एजुकेशन में, कि एजुकेट तो करना है, लेकिन बहुत सिंपल और फन तरीके से लोगों को चीज़े बतानी है, और शायद उस च टिंकरिंग लेब्स बहुत बड़ी मात्रा में स्कूलों में चलती है बहरत सकार पैसे भी देते हैं और छोटी-छोटी बच्चों के लिए है वो पाच्वी शटी साथ भी कंशादी और टेक्नोलोजी के लिए ही है उनका साइंटिफिक टेमपर तैयर करने के लिए लेकिन मैं उन दिनों इन बच्चों को जो मिलता हूं क्या चीजे बना-बना के लाते हैं क्या सोच करके लाते हैं कभी आप ऐसे अटल टिंकरिंग लेंग पे जा करके उसको अगर कभी कवर करें तो हो सकता है कि यह बहुत बड़ा हमारे बच्चों को और दूसरा मैंने देखा चंद् स्मैच की दुनिया में जाना चाहिए और यह आप लोग जो क्रियेट करते हैं चीजे हमारे बच्चों को साइंटिफिक दुनिया में जाने के लिए प्रेरित करने वारी जितनी चीजे करेंगे बहुत बड़ी सेवा होगी ततानबर जी मैं यह आपकी जो बात है वो जरूर मतलब उस चीज़ पर भी मैं वीडियो बनाने वाला हूं और जितनी भी चीज़े होती है जितना भी हम वीडियो बनाते हैं awareness को लेके मैं इस चीज़ को लेके बहुत जादा खुश होता हूं कि लोग education के प्रती बहुत जादा आज के टाइम पर आके बढ़ते जा रहे हैं और लोग सीखना चाह रहे हैं तो social media एक ऐसा platform बन चुका है जहाँ पर लोग अच्छे तरीके से बहुत सरी चीज़े सीखते हैं तो जो आपका suggestion है उसके लिए मैं 100% काम करने वाला हूं बहुत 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 अध्यात्म को भी जोडते हैं अंकेत बहुत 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 है है शुनाइए सबको और चलेंज भी देदीजिए आपको और गेमिंग क्रेटर काटेगरी के विजेता है ट्रिगर्ट इंसान के नाम से जाने वाले निश्चय आप यूट्यूबर हैं लाइब स्ट्रीमर हैं गेमर हैं और आपकी कमेंटरी के लिए बहुत फेमस हैं निश्चय बहुत बहुत बदाई सुनाईए कुछ ट्रिगर हो जाए सबसे पहले तो थैंक यू फो दिस अवर्ट बीम सर और जैनुइनली इतना जादा नर्वस हूं मैंने कुछ नहीं सोच रखा था मुझे पता नहीं था कि यहां पर आके कुछ बोलना पड़ेगा जब मैंने देखा सब आके कुछ बोल रहे तब से मैं सोच रहा था लिख रहा था फोन में कि क्या बोलूगा एंड अभी भी नी पता क्या बोल रहा हूं बस एक चीज़ बोल थी के गेमिंग काटेगरी में यह वोर्ट दिया गया है तो उसके लिवस्ट था था सर के गेमिंग को भी रेकर निशन मलब मिल रही है और इट्स अबिक थेंग सो थैंक्यों मुझ बद बद खूकाम रहा है है और नेक्स्ट काटिगरी बेस्ट माइक्रो क्रियेटर और इस काटिगरी के विनर है अरी दमन जो वेदिक एस्ट्रालची और एंशेंट इंडियन विज़व पर काम करते हैं आप अध्यात्म पर काम करते हैं और ज्योतिश पर काम करते हैं और सब को प्रेह ना देते हैं ओहो विया जुको मत भूत बहुत बहुत बढ़ाई तो आज क्या कार्कम है आज का बश्ति यही कार्यक्रम है ने इसलिए कि सारे लाइन लगा के खड़े ले जाएंगे क्योंकि जोती सची चीज है कोई भी हाथ दिखाता है मैं अपना बच्पन का एक अनुभव बता दूँ मैं ट्राविलिंग करता सा बहुत और कभी आरक्षान दिजरुशन तो कोई सोचना इस नहीं था बीड़ बहुत होती थी अंडिजरु डिबे में तो मैं क्या करता था देखता सक यहां थुड़ा मोका है तो मैं किसी का हाथ कोकड़ के शुरू करता है देखना है तुर्ण लोग मेरे लिए शीट की व्योस्ता करते थे हैं आई आई यह बैठी अब आप बताइए लक्ष्मी है वदन परब्रह्मने नमाहा सभी को मेरा साधर नमस्ते और पहले मैं यह बताना चाहूंगा कि मैं जोतिश्की वीडियो नहीं बनाता हूं मैं धर्म शास्त्रों की कुछ विशयों पर अपनी वीडियो बनाता हूं और यह पुरुसकार मुझे मिला इसमें धर्म चक्र भी है इसमें व्रिशव भी है इसमें सिंभ भी है और इस धर्म चक्र की मर्यादा बनी रहे यह धर्म चक्र सतच चलता रहे इ धर्म चक्र केवल एक मूर्तमान पुरुषकार की कोई मूर्ती नहीं है, जिसको हमें घर में जाकर के सजा देना है, अपी तो अपने जीवन के अंदर इस धर्म चक्र को धारण भी करना है, और इसके अंतरगत कोई आध्यात्मिक कर्मकान नहीं आते हैं, इसके अंदर कोई प कुछ नहीं हूं मैं सामान्य बालग कि अपनी बारवी कक्षा इस समय कर रहा हूं लेकिन मैं बताना चाहता हूं कि यह जो कपड़े मैंने पहने हैं यह अद्ध्यात्म का प्रतीक नहीं है यह भारतिया संस्कृति का प्रतीक है जिसे हम भुला चुके हैं प्रधान मंत्री जी ने देश भूशा की बात केरी हस्त कला की बात करी और मैं कहना चाहूंगा कि जो परिधान मैंने पहना है ये भारत का सबसे पुराना परिधान है जिसको आज लगबग इदर बहुत कम लोग पहन के आये होगे तो मैं आशा करता हूँ कि मेरे छोटे से योगदान से यद्वेपी मैं एक बहुत बड़ा क्रियेटर नहीं हूँ लेकिन मेरे छोटे से योगदान से मैं इस राष्टर के धर्म चक्र में एक छोटा सा से योग देता हूँ और उसके लिए आप सभी का मैं साथ मांगता हूँ और उसके लिए मुझे यहां बुलाने के लिए प्रधान मंत्री जी का बहुत-बहुत अभीनंदन आप सभी लोगों का बहुत-बहुत अभीनंदन आप अरी कैसे आइडेंटिफाइ करते हैं और अरी का दमन कैसे करते हैं प्रथम तो अरी अंतरमन के शत्रू काही दवन करें और बारी शत्रू बहुत रूप से होते हैं, फिजिकल शत्रू भी होते हैं, अंतरमन के शत्रू भी होते हैं, परंपराओं के शत्रू भी होते हैं, रहन सेहन के शत्रू भी होते हैं, और मैं समझता हूँ कि जितनी हद तक हम इन शत्रों का निवारन कर सके उतना ही अच्छा है और मैं इस अपने नाम को सार्थक करने के लिए उसे लक्षे की तरफ अगरसर हूँ और मानने प्रधानमंती जी के आशिरवाद से आप सभी के आशिरवाद से मैं इस पर आगे बढ़ता रहूँ ऐसी मेरी आशा है बहुत बहुत सुब काम नाज़ अना दे बेस्ट नैनो क्रियेचर ओवाड और इस अवाड के विजेता हैं देव भूमी उत्तरा खंड के चमोली जिले के पियूश पुरोहित पियूश जो ठानों के लोगों के और उन शेत्यत योहारों के बारे में बताते हैं जिनके बारे में लोगों को बहुत कम पता होता है जुरदा तालिया पियूश पुरोहित के लिए पियूश बताई हो सुनाओ सर मैं उत्राघंट सू और चमोली से हो तो सर मैं अपने जो उत्राघंट के पुरानी परंपरा होती है उनको प्रमोट करने की गुशिश करता हूँ और मतलब अलग तरीके थोड़ी वीएफेक्स वग्यारा एडिटिंग वग्यारा से जैसे कि उसमें थोड़ा वीएफेक्स यूज कर लिया जैसे वीडियो में वीएफेक्स होते हैं वीज्वालार्ड मैंने मन की बात में एक बार लोगों का प्पील किया था किसी और राजी के गीत को गाई है और चमोली का जो गीत है एक वो किरई की बच्चियों ने स्कुल में गाया था बहुत पॉप्लर हो गया था शहएद आपने बार लोगों देखा हो ला उसको चमोली का वो गीत बड़ा फेबर्स है लोगों के सालिप के लिए गाय जाता है ट्रद्रद्रा पर किसे जाँ इंग और भॉन्स वाम पो इस खुर्ट काइट इस खुड़ा बनाति है तो इस खुड़ा माल इश तर प्र नेश्थ घूटेंग जिडे भूमी ज्या हुट रखन। प्यालिए बहुत बेहना है है और नैशनल क्रिएटर्स अवाद्स की आखरी श्रेणी बेस्ट फेलेबरीटी क्रिएटर अवाडू और ये अवाड्स दिया जा रहा है अमन गुपता को एक उद्यमी के तौर पर अपनी सफलता और अपनी इनवेटिव बिजन स्ट्राटेजिस के लिए मश्यूर शार्क टैंक इंडिया में भी शामिल अमन गुपता हमान बहुत बढ़ता हो सकस्ऑल्त ङैक अपने जीवन में पी और दिनिया को भी दिखा रहे हो जारा बता ही यह तो सर दोहुजार सोला में जब स्टार्ट अप इंडिया स्टनाप इंडिया आया था हमने अपनी कंपनी स्टाट करी थी स्टाट करी ती स्टाट रीर्श बट एक टीए हम आज सेवेंटी परसंट सेवेंटी परसंट सेवेंटी परसंट अपर प्रोडक्स आव मेड इन इंडिया तो सर अभी अगला हमारा बस यही विशन है कि इंडिया से कोई ब्राइड अच्छा ब्राइड इंडिया से बहर जाए और जैसे यहां पर जब कोई फिरंगी प्रटक्ट आता है और लाइन लगती एंड़ाई हाई और डीरीं तुन जोने पुरता फॉर ऑधाय स्विल्च ब trait है वाध बहुत को जजी और और भी दो लोग ते लेकिन वो बार है मैं जजी इसका बहुत धन्यवाद करता हूँ इतने शांदार लोगों को परिचे करवा दिया आपने बहुत बहुत बढ़ाई आपको रुपाली गांगली जी और प्रिसुन जोशी जी आप सेने रोध कृप्याप अपना स्थान ग्रहन करें आपका बहुत बहुत आभाई माननिय प्रधान मंत्री जी के प्रेणा दाएक शब्द हमें लगातार हमारा मार्ग दर्शन करते रहे हैं और आज के इस अफसर पर हमने माननिय प्रधान मंत्री जी के बहुत से शब्दों को सुना लेकिन माननिय प्रधान मंत्री जी को सुनने के लिए हम सभी अत्यांत उल्लासित रहते हैं उत्साहित रहते हैं और इसे लिए अब मैं पुनह मारणीय प्रधान मंतरीजी से समीना इने वेदन करती हूँ मारणीय प्रधान मंतरीजी कृपया अपने शब्दों द्वारा हमारा मार्ग दर्शन करें अभी भी कुछ सुनना बागी है क्या कैसे हैं आप सब लोग थोड़ी सी वाइब भी तो चेक हो जाएं इस कारगम में उपस्दित मंतरी परिशत के मेरे साथी अश्फिनी वैश्णव जी जूरी मेंबर्स बाई प्रसुन जोसी जी रुपाली गांगुली जी देश के कौने कौने से हाँ उपस्दित सभी कंटेंड क्रेटर्स देश के कौने कौने में इस आयोजन को देख रहें मेरे सभी वासाथी और सभी अन्य महा दुखाओ आप सबका स्वागत है आप सबका भिनंदर है और आपको लोग हैं जिन्नोंने अपनी जगा बनाई है और इसलिए आज उस जगा पे आप है भारत मंडपम और भारत सिंबॉल भी क्रेटिविटी से जुड़ा हुआ है आते ही और यही जगा है जहाँ जी ट्वेंटी से सभी मुख्या यहां इकटे हुए थे और आगे की दुनिया कैसे क्रेट करनी इसकी चर्चा कर रहे थे और आज आप लोग हैं जो भारत का भविश्य कैसे क्रेट कर रहा उसकी चर्चा करने के लिए आए है साथ्यों जब समय बदलता है ताइम चेंज होता है जब नए युक की शुरुवात होती है तो उसके साथ कदम से कदम मिलाना यह देश का दाइत्व होता है आज भारत मंडपंबे देश अपने उस दाइत्व को पूरा कर रहा है पहले नेशनल क्रेटर एवोर्ट्स यहने पहला है यह आयोजन नए दौर को समय से पहले पहचान देने का आयोजन है और कुछ लोग मुझे कभी कभी पूछते हैं कि आपकी सफलता का रहस्चे क्या है यह था मुझे पूछते हैं मैं हरे को जवाब नहीं देता हूँ कोई रेस्टरांट वाला अपना कीचन दिखाता है या लेकिन आपको मैं बता देता हूँ इश्वर कुपा है मैं समय से पहले समय को भाब सकता हूँ और इसलिए यह पहला ऐसा आवोर्ड है जो शायद आने वाले दिनों में बहुत प्रमुक स्थान लेने वाला है यह इस नए युक को एनरजाइज कर रहे आप सब युवाओं को सम्मान देना क्रियेटिविटी को सम्मान देना और समाज की रोजबरा की जिन्दगी के प्रती जो सम्मेदन सिलता है उसको सम्मान करने का अफसर है बविश्में यह वाड़ कंटेंट क्रियेटर्स के लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन बनेगा उनके काम को एक बहुत बड़ी पहचान मिलने वाली है आज जिने नेश्नल क्रियेटर्स एवोर्ड मिले है मैं उन विजेताओं को तो बढ़ाई देता ही देता हूँ पर जिनोंने इसमें बढ़ चड़कर के हिस्सा लिया क्योंकि बहुत कम समय मिला था हम ज़्यादा इस चीज़ को पॉपलर भी नहीं कर पाए थे और मैं नहीं चाता था कि मैं इसमें और समय घवाऊं लेकिन जल्दी जल्दी मैं भी इतने कम समय मैं भी डेड़ पौने दो लाख क्रियेटिव मैंड से इसके साथ जुड जाए ये मेरे देश की भी एक पहचान बना देता है जी और साथियों आज एक और प्रवित्र संग्योग है ये पहला नेशनल केटर से वोड़ महाशिवरात्री के सुब दिन पर आउजित हो रहा है और मेरे कासी मैं तो शीव जी के बेना कुछ नहीं चलता है महादेव भगवान शीव भाषा कला और क्रियेटिविटी के जनक माने गए है हमारे शीव नट्राज है शीव के डमरू से महेश्वर सुत्र प्रकट हुए है शीव का तानव लए और सुजन की नीव रखता है इतिहास और इसलिए यहाँ जो क्रियेटर्स हैं उनके लिए नए सब्चेक मिल जाएंगे महासिवरात्री के दिन ये आयोजन अपने आप में बहुत बड़ा सुखत संयोग है और मैं आपको भी और देशवासियों को भी महासिवरात्री की बहुत बहुत सुख कामनाई देता हूँ फ्रेंड्स आज इंटरनेशनल विमेंस डेवी हैं लेकि मैं देख रहा हूँ पहली बार पूरुस काली बजा रहे हैं कि वन्ना उनको लगता हमारा तह कोई डे आता नहीं आज जो एवोर्ड मिले हैं उन्में भी बहुत सारी बेटियां मैदान मार गई हैं मैं उनको भी बसाई देता हूँ और और बी मैं देख रहा हूँ कि एटिव वर्ल में हमारे देश की बेटियां बहुत बड़ी मात्रा वे सबको देख रहा हूं मुझे बहुत गर्व हो रहा है आप लोगों को देख करके मैं देश की सभी महिलाओं को बहनों को बेटियों को इंट्रनेशनल विमेंस दे की बहुत बहुत बधाई देता हूँ और आज ही मैं अभी आप तो यहां बैठे हैं मैं गया सिलिंडर के सो रुप्या कम करके आया हूँ साध्यों किसी भी देश की जर्नी में किसी एक पॉलिशी डिसिजन या एक अभ्यान का कैसे मल्टिप्लायर इफेक्ट होता है यह आप सब को देख करके पता चलता है दस साल में हुए डेटा रिवलुशन से लेकर सस्ते मोबाइल फोन्स इंडिया अभ्यान ने एक प्रकार से कंटेंड क्रियेटर्स की एक नई दुनिया क्रियेट कर दी है और पहली बार ऐसा हुआ होगा जब किसी सेक्टर की हुआ शक्ति ने सरकार को प्रेडित किया हो सरकार को मजबूर किया हो कि कब तक बैठे रहोगे इसको भी सोचो और इसलिए भी आप बधाई के पात्र हो आज के इस एवार्ड फंक्शन का क्रेडिट अगर किसी को जाता है तो भारत के मेरे युवामन को हर डिजिटल कंटेंट क्रियेटर को जाता है साथियो भारत का हर कंटेंट क्रियेटर एक और बात को रिप्रेजेंट करता है हमारी युवामन को अगर सही दिशा मिले तो वो क्या कुछ नहीं कर सकते हैं आपने content creation का कोई course नहीं किया है है ही नहीं तो क्या करोगे पढ़ाई के time career select करते हुए यह सोचा भी नहीं होगा कि हम content creator जैसा कुछ बनेंगे लेकिन अपने भविश्य को पहचाना future को देखा और ज्यादा तर लोगों ने one man army के तरह काम शुरू कर दिया अब यह सरद्धा को देखिए खुद अपना mobile लेकर के बैठ जाती है अपने project में आपी writer, आपी director आपी producer, आपी editor यानि आपको ही सब कुछ कर रहा होता है यानि एक प्रकार से इतनी talent एक जगा पर जमा हो जाए और फिर जब प्रगट हो तो उसका सामर्थ कितना हो सकता अंदाज लगा सकते हैं आपने ideas गड़े, innovation किये और उन्हें screen पर जीवन्त बढ़ाया आपने दुनिया को न केवल अपनी क्षमता से परिचित करवाया बलकि लोगों को दुनिया भी दिखाई आपने जो हिम्मत दिखाई उसी के कारण आज आप सब यहां पहुंचे हैं और देश बड़ी आशा के साथ आपको देख रहा है आपका content आज पूरे भारत में जवर्दस्त impact create कर रहा है आप एक तरह से internet के MVP ठीक है न है थोड़ा दिमाग खपाओ creativity बताओ अपना जब मैं आपको MPP कहता हूं मतलए most valuable person बन गए साथियों आप सभी जानते हैं कि जब content और creativity आपस में collaborate करते हैं तो इसे engagement बढ़ती है जब content digital से collab करता है तो transformation आता है जब content परपस से collab करता है तो इसे impact दिखता है और आज जब आप लोग यहां आए हैं तो मुझे भी बहुत सारे विश्वों पर आप लोगों से collab request करनी है साथ एक जमाने में हम छोटी से छोटी दुकानों पर लिखा देखते थे यहां बहुत tasty food मिलता है ऐसा देखते थे ना कोई भी कहा है वहां क्यों खाना तो बहुत है tasty food है लेकिना आज हम देखते हैं कि दुकान वाले लिखते हैं कि यहां healthy food मिलता है अब टेश्टी नहीं लिखता है healthy food मिलता है क्यों बढ़लाव आया तो यह एक बढ़लाओ समाज में भी आ रहा है इसलिए content ऐसा होना चाहिए जो लोगों में क्रतग्य भाव जगा है देश के पती आपके जो क्रतग्य हैं उनके लोगों को प्रेरित करें और आपके content का यही direct message हो यह जरूर नहीं है आप content create करते हुए इसका ध्यान रखेंगे तो indirectly भी उसमें जरूर जलकेगा आपको ध्यान होगा लाल के लिए से मैंने बेटियों के अप्मान का विश्य उठाया था एक बार मैंने ये भी कहा था कि आप बेटी शाम को घर आती है तो पूछते हैं क्यों देर से आई कहां गई थी क्यों जल्दी घर नहीं आई मैंने लाल के लिए से पूछा था कि मुझे कोई तो माबाब बताओ जो अपने बेटे को पूछते हो कि तुम देर से क्यों आ रहे हो कहां गए थे बेटी को सब पूछते हैं बेटे को कोई नहीं पूछता है मैं कंटेंड क्रियेटर से कहता हूँ इस बात को आगे कैसे बढ़ाए एक माहूल कैसे बनाए समान जिम्मेबारी होनी चाहिए बेटी देर से आए तो भूकंप हो जाए और बेटा देर से आए पीटा खाना तो खाया था न क्यों बई कहने के हमारा बतलब है साथियों कि हमने समाज के साथ जूड़ना है और इस भावना को गर-गर पहुंचाने में आप जैसे साथी बहुत बच्छे धंग से उसको कर सकते हैं देखे आज महिला दिवस पर आप इस संकल को फिर दोहरा सकते हैं हमारे देश की नारिष शक्ति का सामर्थ कितना ज्याबा है वो भी आपके कंटेंट का हिस्सा प्रमुक हिस्सा हो सकते हैं मैं जुरूर दावे से कहता हूं जी आप में से कोई थोड़ा क्रेटिव मैंड के साथ सुबह से रात तक मा क्या करती है उसी को थोड़ा रेकोर्ड करके उसको हेडिर करकर रखे देखने वाले उस परिवार के बच्चे चौंग जाएं कि अच्छा मा इतना काम करती है एक साथ करती है ज्याने आपके पास एक ताकत है आप इसको ऐसे प्रस्तुत कर सकते है उसी परकारते जैसे गाउं की जोजिनगी है अपने देखा हो कि एक अट्रिवीटी में गाउं की महला है बहुत बड़ी मात्रा में जूड़ी हो थी ये बेस्टन लोगों की जो सोच है न ये भारत में वर्किंग गुमेंन नहीं है अरे भारत में महला है तबीते संसार चल पा रहा है जी गाउं में आप देखेंगे इतनी इकनोमिक अक्टिवीटी हमारी माताई बहने करती है अगर ट्राइबल बेट में जाएंगे पहड़ों में जाएंगे तो आपको मक्सिमम इकनोमिक अक्टिवीटी हमारी माताएं बहनें करती है जी और इसलिए हमारी creativity के द्वारा हम यह जो गलत perception बने है न बड़े आशानी से बदल सकते हैं हकिकतों के आधार पर बदल सकते हैं और मैं मानता हूँ हम इसको करना शही है अगर एक दिन की जीवन की सिरफ cycle को हम दिखाएं तो पता चलेगा कि हमारे हाँ पशू पालक हो किसान महिला हो मजदूरी करने वाले महिला हो कहसे काम करते हैं कितनी महानत करते हैं साथियों स्वच्च भारत के सभलता से आप सभी परिचीत है और आपने उसमें सहयोग भी किया है लेकिन ये तो निरंतर चलने वाला जनादोलन है कहीं पर भी कोई सभाई की अच्छी चीज आती है अब जैसे मैंने अभी एक रिल देखा कोई टाइगर पानी पीने जा रहा है और उसमें प्लास्टिक के बॉटल देखता है तो टाइगर मुण से प्लास्टिक के बॉटल उठाता है और कहीं पर जगा पर छोड़ने के लिए चला जा रहा है अब उसका मतलब मोदी किस-किस से बात पहुचाता है समझ गया है ना अब उसके माद्यम से आप भी पहुचा सकते हैं और इसलिए आप इस विशय पर भी लगाता है कोशने कुछ जुरूर करते रहिए एक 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 आहम विशय भी मैं आपसे सपर्स करना चाहता हूँ दोस्तों ये छोटी-छोटी चीज़े जो मेरे मन चोपो छुती है मेरे मन करता है कि क्रेटिव माइन के लोग है तो शायद मैं मन खोल करके बाते भी कर सकता हूँ मैं भाशन नहीं कर रहा हूँ जैसे मेंटल हेल्थ ये बहुत ही छूने वाला विशय चीज़ है और वैसे तो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर काफी कंटेंट हसी मजाग से जुड़ा होता है लेकिन कई अन्य गंभीर विशय भी होते हैं मैं देखता हूँ मेंटल हेल्थ को लेकर बहुत बदाई हो आपको बहुत बदाई हो बहुत बदाई हो बहुत बदाई हो मैं नहीं कहना उनी बनाते हैं मैंने बोला ही नहीं है जी मैं ऐसी गलती नहीं कर सकता हूँ मुझे मेरे देश के टैलेंट पर भरोसा है मुझे मेरे देश के लोगों के संबेदन जिलता मुझसे जराबी कम नहीं है लेकिन यह ऐसा है और जो लोग इस प्रकार से सोचते हैं वो ज्यादा क्रियेटिव है ऐसा मैं कह सकता हूँ क्योंकि मैंटल है को लेकर काफी क्रियेटर्स बहुत अच्छा काम कर भी रहे हैं लेकिन अभी हमें इस पर और ज्यादा काम करने की जरूब है और हो सके तो लोकल नेंग्वेज गाओं के अंदर एक परिवार मगर ऐसा बच्चा है उनकी लिए क्या हो सकता है बड़े शहर में फाइव स्टार दुनिया में तो होगा क्योंकि उनकी जिन्दगी में यह बहुत जरूरी है उसी प्रकार से बहुत बड़ा महत्वण विश हैं बच्चों में स्ट्रेस का हमें पता नहीं होता है पहले तो हमारा जॉइंट फैमिली होता था और बच्चे कभी दादी समाल लेती थी, कभी दादा समाल लेते थी, कभी नाना, कभी नाना, कभी चाचा, चाची, भावी, भाई, अब माइक्रो फैमिली है, दोनों लोग चले गए हैं, आया के पास बढ़ा है, पता नहीं, उसको दोस्तों तो कह रहे हैं, जैसे रिजल्ट अभी आ गया हो, लेकिन दीरे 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 पारागराम हो जायता था है, मैंने कई आण, बारा पंदरा साल पहले, एक छोटी सी फिल्म देखी थी, उस जमाने में तो उतना वीडियो वीडियो को पॉप्लर नहीं था, लेकिन मेरी य पूची है, जानना, समझना, सीखना, और उसमें ये बताया गया था कि कुछ भी गलत निड़ने लेने से पहले, बहतर जीवन जीना ज्यादा आसान है, और कितना जीवन सुन्दर बनता है, और उस बच्चे को एक्जाम देनी होती थी, उसको लगता है, ये सब मैं नहीं कर आत्मा हित्या करने के लिए सोचता है, शायद उसके जो क्रिएटर होंगे उसको याद आजाए का मुझे पूरा याद नहीं कि मैंने 15-16 साल पहले इसको 20 साल हो गए होंगे, तो उसको मन करता है कि मैं रश्य से टांग करके जान दे दू, तो रश्या खरिजने जाता है, त तो वो उसे पुछता है कि इतने फीट चाहिए लंबा, तो उसोता है फीट क्या होता है, तो जाके पढ़ा ही करता है, फीट ऐसे होता है, फिर वो कहता है उसको हुग चाहिए, तो लोहे का चाहिए कैसा चाहिए, उसकी पढ़ाई का, फिर उसको ध्यान में आता है यार, मर तो पढ़ना सरल है, बहुत ही अच्छी फिल्म बनाई है उसने, हार्डली साथ आग मिनित ही होगी, लेकिन जब मैंने उसको देखा और वो यह जो आत्मात्या करने का मूड बन जाता है बच्छों का, छोटी सी चीज है, लेकिन उसके जिन्दगी को एक नही रहा दिखा दे अब आप भी जानते हैं, मैं परिक्षा पे चर्चा का कारिकम करता हूँ, आपको लगता है, कोई लोगों मजा कुड़े का गया, यार के प्रामिस्ट है कि बच्चों के साथ परिक्षा पे चर्चा करता रहता है, फालतू समय कर, मैं जानता हूं दोस्तों कि, मैं कोई सरका नहीं बना सकता, मुझे उनके साथ जूड़ना पड़ेगा, उनको जानना पड़ेगा, जी जान से जुटना पड़ेगा, और उस समय, यानि बारिश के बाद अगर मैं खेत में काम करूँ तो काम का है, परिशा के दिनों में उसकी बड़ी ताकत होती है, और इसलिए मैं हर सा बना समाल, रेगुलर्ली ये कारकम करता हूँ, क्योंकि मेरे मन में ही होता है कि बच्चों के साथ मैं कुछ बाते करूँ, खुल कर बाते करूँ, हो सकता है कि इसी वेकाच चीज, काम आ जाए, उनके मन को छूजा है, उनका हाथ पकड़े, उनकी हैंड़ोल्डिंग करे, उ लेकिन आप तो उब भी कर सकते हैं जी क्या हम ऐसा कंटेंट और ज्यादा बना सकते हैं जो यूथ में हैं ड्रॉग्स के नेगेटिव इफेक्स को लेकर एविद्ट लाए हैं हम बलकिल दावे से क्रीटिव यूथ में समझा सकते हैं कि ड्रॉग्स इज़ नौटकोल फार साथियों इसमें बहुत बड़ा और आप लोग है बड़े क्योंकि आप उनके साथ जूड सकते हैं उनकी भाषा में बात कर सकते हैं साथियों अगले कुछ दिनों में लोगसभा के चुना होने जा रहे हैं आप ये मत सोचिए कि आज का ये इवेंट इसके लिए है और मैं आपको गारंटी देता हूँ कि हो सका तो नेक्स शिवरात्री पर भी या तो डेट कोई और हो सकती है ये ऐसा कारकर मैं ही करूंगा लेकिन मैं मैं लोगसभा चुनाव का विशे उस अर्थ में नहीं लाया हूँ क्योंकि मुझे भरोसा है मुझसे ज़्यादा मेरे लिए आप मरते हैं और आप मेरे लिए इसलिए मरते हैं क्योंकि मैं आपके लिए जीता हूँ और जो अपने लिए नहीं जीता है उसके लिए मरने वाले बहुत होते हैं वो मोदी की गारंटी नहीं है 140 करों देशवाजियों की गारंटी है यह बात सही है यह मेरा परिवार है साथ योँ मैं जो लोगसभा चुनाव की बात कर रहा था और यह क्रियेटिव वोल्ड के लोग बहुत बड़ा काम कर सकते हैं क्या हम ऐसा कुछ कर सकते हैं कि हमारे यूथ और खास करके हमारे फर्स्ट टाइम वोटर उनको हम जांगरूत करने के लिए क्या कर सकते हैं और उसको पता हो कि बोड देना यहने किसी को जिताना हराने का काम नहीं है बोड देने का मतलब है तुम इतने बड़े देश की मिलने प्रक्रिया के हिस्सेधार बने हो तुम देश का भविष्य बनाने वाले एक महत्वपूर पार्टनर हो यह उस तक पहुँचना जरूरी है जी उसको कभी यह मत कहिए किसको वोड दो लेकिन आप उसको जरूर कहिए कि वोड तो देना ही चाहिए वो तै करेगा किसको देना किसको नहीं देना वो तै करेगा लेकिन वोड देना चाहिए यह उसको जरूर कहना चाहिए और मैं मानता हूं हमारे देश में दुनिया के देश जहां जैसे जैसे समुरुदी बढ़ती गई बोटिंग पैटरन घड़ती गई दुनिया में देश समुरुद हुए लेकि अगल अग व्यवस्ताओं में समुरुदी तक ले गए और बाद में लोकतंतर के दिशा में गए भारत शत प्रतीशत लोकतंतर के ही अधिश्ठान को लेकर के समुरुद राष्टर बनने के सपने को लेकर के चला है और दुनिया के लिए मोडल बनने वाला है यह दुनिया के लिए बहुत बड़ा मोडल बनने वाला है लेकिन उसमें मुझमिर देश के नौजवनों की भाग जो हम अपने आस्पाद देखते हैं कि जो दिव्यांग जन होते हैं, specially able होते हैं, उसमें बहुत प्रतिवा होती है, टालेंट होता है, आप उनके लिए भी एक बड़ा माध्यम बन सकते हैं, उन्हें सपोर्ट कर सकते हैं, हमारे दिव्यांग जनों में जो inherent ताकत होती है, उसे बहार लाने की अवशक्ता है, उसे भी social media की शक्ती से जोडने की ज़रूरत है, साथियों, एक और विशह है, भारत का influence, भारत के बहार और ज्यादा बढ़ाने का, आज दुनिया में आप में से जो भी परिश्चित होंगे विश्व किताथ, आज भारत का तिरंगे का बहुत आंबान शान है, भारत के पासपोर्ट के आंबान शान है, है के नहीं है, है ना, आपने देखा होगा, यूक्रेन से बच्चे जब निकल रहे थे, तिरंगे जन् चल जाता है जी, ये सामर्द ऐसे ही नहीं आया है, इसके पीशे एक मिशन बोर्ड में तपस्या की गई है, दुनिया में आज बाताओं बढ़ला है, लेकिन उसको और अधीक, आज भी दुनिया में कुछ परसेप्शन ऐसे ही है हमारे लिए, हम उसको बदल सकते हैं क्या, और मैं मानता हूँ, मुझे आद है, मैं एक बार किसी एक देश में गया था, तो एक इंटर्पेटर मेरे साथ था, तो परिचे, वो और वो कम्पूटर एंजिनियर था, उस सरक कार में काम करता था, तो मेरी मदद की उसने, तीन-चार दिन मेरे साथ था ता वो, तो परिचे हो गया, तो आखिर में उसने का, साभ, आपको बुरा न लगे तो सवाल पूछना चाहता हूँ, मैंने का, क्या, निस साभ, आपको बुरा नहीं लगेगा ना, मैंने का, नहीं यही आपके देश में साफ, सपेरे, चादू, टोना यही होता है क्या। यह मुझे पूछा गया सवाल था जी। मैंने का देख दोस्त, हमारे लोग तो उस जमाने में तो बड़े ताकत बढ़ते हैं। तो साफ, बापूर के लिए बड़े बायात का खेल था। अब मैंने का हमारी ताकत बहुत कम हो गई है। और धीरे, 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 धीरे करके मैंने का वो माउस पे आ गए है। लेकिन मैंने का वो माउस से पुरी दुनिया को हिलाते हैं। साथियों मेरे देश का ही जो सामर्त है ना। इस सामर्त को हम। आज अगर विदेश में बैटे किसी सक्ष को मैं समझता हूं हमारे सामर्थ से आकरशित करें उनको लाने की विशाम हमारा काम हो हम अपने कंटेन को ऐसा क्रिएट कर सकते हैं आप पुरी दुनिया में भारत के डिजिटल एंबेसेडर्स हैं दोस्तों और मैं मानता हूं यह बहुत बड़ी ताकत है आप फिक्ष्ण आप सेकेंड दुनिया में पहुंच सकते हैं आप वोकल फॉर लोकल के ब्राण्ड एंबेसेडर्स हैं मैं कल सीने कर में गया था तो ए ग्लोबली उसे अपने एक ब्राण्ड पहुंचा दी है जी जस्ट डिजिटल बॉल के माते हमसे हैं और इसलिए साथियों आईए हम एक साथ मिलकर एक क्रिएट ओन इंडिया मुवमेंट मैं बहुत दिम्मेवरी के साथ आप लोगों से प्रिक्षा कर रहा हूं क्रिएट ओन इंडिया मुवमेंट की शुरुआत करें हम भारत से जुड़ी स्टोरीज को भारत के संस्कृति को भारत के हेरिटेज और ट्रेडिशन को पूरी दुरिया से शेयर करें हम भारत के अप आप एसा कंटेंट करिए जो आपके साथ ही आपके देश हम सब का देश भारत को भी जादा से जादा लाइक्स दे और इसके लिए हमें ग्लोबल ऑडियन्स को भी एंगेज करना होगा दुनिया की उनिवर्सिटीज के साथ दुनिया के नवजवानों के साथ जोड़ना होगा आज पूरी दुनिया में लोग भारत के बारे में जानना चाहते हैं आप इसे कई लोग विज़ेशी भासा को जानते हैं नहीं जानते हों के तो आते AI के मदद से काम हो सकता है कुछ लोग सिख भी सकते हैं आप ज्यादा से ज्यादा UN लेंग्विजिमें जर्मन फ्रेंस परिज जैसे लेंग्विजिमें कंटेंट बनाएंगे तो आपकी और भारत की भी रीच बढ़ेगी हमारे अरोस परोस के देश हैं उनकी भासाओं में हम कुछ करें हमारी ये गल अभी कुछ दिन पहले बिल गेट्स के साथ गप्पे मार रहा था तो ऐसे ही AI वगेरे सारे विश्व पर बहुत चलता निकिए कभी उसके विश्व में जुरूर आपको पता चलेगा लेकिन हमने अभी कली एक डिसिजन लिया है हम AI मिशन को और मैं मानता हूँ दुनिया द प्रकार ने देखा होगा सेमिकंडक्टर जिस प्रकार भारत सेमिकंडक्टर के दुनिया में आगे बढ़ रहा है और मैं बताता हूँ कि हम टूजी फोर जी बगरे में बहुत पीशे रह गए फाइव जी में हमने लीड कर लिया वैसा ही हम बहुत तेजी से सेमिकंडक्टर के दुनिया में हम दुनिया में अपनी जगा बना लेंगे दोस्तों और देखते ही देखते हम छा जाएंगे और ये मोदी के कारण नहीं मेरे देश के नवजवाँ के कारण मेरे देश के टैलेंट के कारण इतना सामर्थ है मोदी तो सिरफ अवसर देता है रास्ते से कांटे हटा देता है ताकि मेरा देश का नवजवान तेज गति से आगे बढ़ चलेता है और इसलिए मैं चाहता हूं जिसे हमारे प्रडोस के देश हैं उनकी भाशा है उनके साथ उनकी सोच समझ के अनुकूल हम जितनी चीजे पहुंचाएंगे मैं समझता हूं हमारा नाता और जुड़ेगा हमें अपना विस्तार करना है अपना प्रफाव पैदा करना है दोस्तों और यह क्रिटी वर्ल्ड बहुत अच्छी तरह कर सटते हैं और AI की ताकत आप जानते हैं आजकल देखा होगा मैं अभी जो आपसे बात कर रहा हूं कुछी समय में वो आपको हिंदुस्तान की आट दस लेंग्विजिज में यह मेरी सारी बाते आपको मिल जाएगे क्यों मै क्यों करता हूं आपके साथ अगर यहां आते ही जाते मेरा फोटो निकल गया तो आप AI के माध्यम से वो फोटो अपनी कलेक कर सकते हैं नमो एप पर जाएंगे फोटो बूद पर चले जाएंगे आराम से आपको मिल जाएगी मेरी फोटो आज से पांट साल पहले कहीं मिल ग पास यह सामर्थ है हमें सामर्थ को लेकर आगे जाना चाहता है और इंट्रनेशनल लेवल पर भारत की एक छबी नई उचाही पर ले जाने का काम हम अपनी इस क्रेटिविटी से कर सकते हैं एक फूड क्रिएटर किसी को मुंबई के बढ़ा पाउं कि भशूर दुकान तक एक फैशन डिजाइज दुनिया भर को यह बता सकता है कि भारत के कलाखरों की खुबी क्या होती है एक टेग क्रिएटर पूरी दुनिया को यह बता सकता है कि मेकेन इंडिया से हम क्या बना रहे हैं और भारत में इनोविशन कैसे बढ़ रहा है एक गाउं में बैठा ट्रे सुनना चाहती है जो लोग भारत को जानना चाहते हैं भारत के कौने को जानना चाहते हैं उनकी भी आप बहुत मदद कर सकते हैं साथ इन सारे प्रयासों में आपकी स्टाइल आपका प्रेजेंटरेशन आपका प्रोड़क्त आपकी फैक्स अगर मैं माना तो हगी को तो विश यह निकाली होती है लेकिन जो मीजोलोजी जानता है न वो जब उसको बनाता है रखता है तो हम उसी हूग में पहुंच जाते हैं 300 साल पुरानी चीछ देखते हैं तो लगता है कि मैं उस समय जी रहा हूँ क्रियेटिविटी की यह ताकत होती है दोस्तों और मैं चाहता हूँ कि मेरे देश के भीतर वो क्रियेटिविटी है जो मेरे देश का भाग्य बदलने के लिए एक बहुत बड़ा कैटलिक एजन बन सकता है और इसी भावना से मैं आज आप सब को मिला आप सब को बुलाया आप बहुत ही कम नूटिस आये आपने कुछ करके दिखाया है जूरी को भी मैं बधाई देता हूँ क्योंकि डेड़ पोने दालाख लोगों के एक एक बारी की को पहुंचाना बड़ा कठीन काम है लेकिन आने वाले दिनों में ये काम और अधिक अच्छे डंग से अधिक साइंटिफिक डंग से हम कर पाएंगे मैं फिर एक बार आप सब को बहुत बहुत सुब कामराई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद आपका बहुत बहुत आपहर मानने प्रिधान मंतरी जी